हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu Diaries चैनल पर। तो फ्रेंड्स, अक्सर मैं आपको बताती रहती हूँ, मोटिवेट करती रहती हूँ कि अपने काम को करिए, जो चीज आपको आती है उसमें इंटरेस्ट दिखाइए, उसको आगे लाइए, उसमें मेहनत कीजिए, कुछ करिए, घर में खाली मत बैठा कीजिए। चाहे अगर आपका कोई टैलेंट है तो उस पर आप एक वीडियोस बना सकते हैं, रील्स, शॉर्ट्स, मौज पर जाइए। बहुत सारे प्लेटफॉर्म, सोशल प्लेटफॉर्म आजकल हैं जिसमें आप अपना टैलेंट दिखा करके बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर आप बहुत बिजी रहते हैं तो शॉर्ट वीडियोस बना सकते हैं, रील्स बना सकते हैं जो केवल थर्टी या सिक्सटी सेकेंड्स की होती हैं। तो इन सब चीजों में इन्वॉल्व होइए फ्रेंड्स, क्योंकि आज का जमाना बहुत आगे जा चुका है। घर में खाली बैठने से काम नहीं चलने वाला। अगर किसी चीज में इंटरेस्ट है तो उसको तो करिए, नहीं भी है तो बार-बार उस चीज को देखिए, मोटिवेट होइए, ताकि कोई ना कोई चीज आप अपने घर से स्टार्ट कर सके। और आज मुझे ही आप देख लीजिए, मैं एक नॉर्मल घर की हाउसवाइफ थी, अपने बच्चे वगैरह रख रखाव करके अपना डेली रूटीन, अपनी लाइफ आगे लगा लेके जा रही थी। बट मुझे केक बनाने में इंटरेस्ट था तो मैंने केक बनाना स्टार्ट किया, वीडियोस पोस्ट करने शुरू हुए, वीडियोस चलने लगे और आज मैं आपके सामने हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मैं बहुत ज्यादा प्रोग्रेस मैंने ले ली है या मैं बहुत ऊंचाइयों पे चली गई हूँ, बट हाँ, जहाँ हूँ वहाँ सेटिस्फाई हूँ और कोशिश करती रहती हूँ कि इससे भी ज्यादा आगे जाऊँ और, और नई नई चीजें आपके सामने ला पाऊँ। और इसी तलाश में मैं अपने वीडियोस बनाती रहती हूँ, आपको एक्सप्लेन करती रहती हूँ। बहुत सारे लोग तो बोल जाते हैं कि बहुत बोलती हो, लिखती कुछ हो, बनाती कुछ हो, बट आप सभी जानते हैं अगर आपको कुछ अपनी चीज को किसी के आगे लाना है तो थोड़ा बहुत हमें कुछ ऐसे प्रेजेंट करना होगा कि आप लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो। इसे कोई क्लिक बेट नहीं कहते, इसको कहते हैं कि अपनी चीज का एक थोड़ा सा शॉर्ट दिखा देना कि भाई आप आइए तो सही, और आएँगे तो मेरी गारंटी आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा। तो इसी तरीके से फ्रेंड, जब मैं अपने काम करती रहती हूँ तो जब आप अच्छा थोड़ा सा ग्रो कर रहे होते हैं, बहुत नहीं थोड़ा ग्रो कर रहे होते हैं, तो पब्लिक जो सोशल मीडिया है वो भी आपको देखता रहता है कि भाई इनके चैनल पर ये चीजें चल रही हैं और काफी अच्छी चल रही हैं और ये काफी अच्छा एक एक्सप्लेनेशन देती हैं, हो सकता है हम हमें भी इनसे फायदा हो और मुझे भी उनसे फायदा हो। तो इसी फिराक में वो भी रहते हैं, मैं भी रहती हूँ और हम लोग अपना काम करते हैं। तो आज मैं उसी से रिलेटेड आपको एक चीज दिखाने जा रही हूँ। दरअसल मुझे एक फिर से ब्रांड का आ, मौका मिला है ब्रांड के साथ जुड़ने का, और मैं हर किसी ब्रांड के साथ ऐसे ही नहीं कि उन्होंने मुझे मेल किया और मैं कनेक्ट हो गई। मैं पहले खुद भी उनकी सर्च, उनकी सारी जांच पड़ताल करती हूँ कि भाई क्या चीज है, ये क्या दे रही हैं। और जब मैंने इनका सब कुछ सर्च किया तो पता लगा वाकई में इनसे मैं पहले क्यों नहीं मिली, बहुत ही अच्छे इनके प्रोडक्ट हैं। और मैं ऐसे नहीं कहूंगी कि मैं मुझे ये मिला और मैंने यूज किया, मैंने यूज भी नहीं किया और आपको बोल दिया कि भैया जाइए यूज कीजिए। मैंने इनके प्रोडक्ट को पूरा एक घर में बनाया, खाया और मुझे अब इतना लगा अच्छा कि अब से, जी हाँ, मैं अपने चैनल पर यहाँ डिक्लेयर कर रही हूँ कि मैं अब मार्केट का कोई भी premix नहीं लाने वाली। जो मेरे पास पुराने मेरे बचे हैं उनको तो मुझे खत्म करना है, कैसे भी हो जाएंगे वो, ऑर्डर आते रहेंगे, बट अब मैं मार्केट का कोई premix नहीं लाने वाली हूँ। मैं केवल यही प्रोडक्ट को यूज करूंगी। और मैं भी चाहती हूँ कि मेरी सेल बढ़े, मेरे कस्टमर को मैं अच्छा चीज दूं, अच्छा प्रेजेंट करूं, अच्छा टेस्ट दूं, और वो भी यही चाहेंगे कि भाई मैं कोई एमल्सीफायर, कोई स्टेबलाइजर, कोई प्रिजर्वेटिव के बिना उनको बढ़िया बेस्ट दूं। तो आज फ्रेंड्स मुझे जब ऐसी चीज का एक ऑफर मिला है कि भाई आपके घर का जो premix होता है, मैदा, बेकिंग पाउडर, सोडा, चीनी, हम लोग केक बनाते हैं बट बोलते हैं ना कि मार्केट वाला टेस्ट नहीं आता मैम, जो मार्केट के premix से बनता है स्पॉन्जी और वो जो ब्रेड वाला टेक्सचर वो नहीं आता। तो अगर मैं कहूँ घर की चीजों से ही आपको मैं बाजार के premix वाला टेस्ट दे दूं तो आप क्या कहेंगे? तो आज इसी से रिलेटेड ये प्रोडक्ट है और यकीन नहीं मानेंगे मैं इसके रिजल्ट से खुद सरप्राइज हो गई। खाया तो मतलब मैं बता ही नहीं पाई कि भाई ऐसा भी हो सकता है। और जो मेरी premix की रेसिपी है, जस्ट सारे इंग्रेडिएंट्स वही हैं। तो जब मुझे इस तरीके से बनी बनाई कोई चीज मिल रही है तो मैं उसको क्यों ना यूज करूंगी। तो आज मैं इन्हीं प्रोडक्ट्स के बारे में आपको बताने वाली हूँ और अब से मैं यही यूज करने वाली हूँ। ये देखिए इनके यही प्रोडक्ट्स हैं, कुछ एक दो और हैं जिनके बारे में अगर मुझे पता लगेगा तो मैं जरूर बताऊंगी। तो ये वो प्रोडक्ट्स हैं, एक एक करके मैं आपको बता देती हूँ। हम लोग फ्रेंड्स कोई भी केक बनाते हैं तो हमको एक बेसिक premix चाहिए होता है जिसे हम मार्केट से लाते हैं वनीला premix के नाम से। बेसिकली वो होता बेसिक premix है, उसमें कोई flavour नहीं होता, हल्का वनीला होता है क्योंकि डायरेक्ट वो मैदा तो दे नहीं सकते, बट आप उसमें अपनी चॉइस का flavour या एमल्शन डाल करके, कलर डाल करके कोई भी केक स्पॉन्ज बना सकते हैं। तो उनका जो सबसे पहला प्रोडक्ट है वो ये है वनीला cakepremix। और ये जो ब्रांड है ना फ्रेंड्स वो है केक टाइम, मतलब ये जो लोगो देख रहे हैं ना पिंक कलर का, इसके ऊपर लिखा है cake time ready to bake. कैसे, सब कुछ अभी डिटेल में बताऊंगी। तो जो इनका सबसे पहला premix है वो है वनीला cakepremix और इसके इंग्रेडिएंट्स मैं आपको यहाँ पढ़ करके बता देती हूँ कि इसमें उन्होंने क्या-क्या डाला हुआ है। ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा, शुगर यानी कि चीनी, बेकिंग पाउडर जो हम केक बनाने में यूज करते हैं, नींबू का सत, नींबू का सत इन्होंने डाला है यानी कि सिट्रिक एसिड है या विनेगर, विनेगर ये डाल नहीं सकते क्योंकि ड्राई premix है। नींबू का सत होता है, ये सब एक प्रिजर्वेटिव होते हैं, नेचुरल प्रिजर्वेटिव, ये कोई केमिकल नहीं होते, नेचुरल प्रिजर्वेटिव होते हैं। सॉल्ट है हल्का सा ताकि केक में टेस्ट अच्छा सा आए, वनीला का flavour डाला हुआ है क्योंकि ये वनीला बेसिक premix है, एंड कॉर्नफ्लावर। मैं भी अपने प्रीमिक्सेस में आपको कॉर्नफ्लावर डालना बताती हूँ क्योंकि इससे ही केक का टेक्सचर और कलर मार्केट के premix जैसा आता है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स कॉमन है और इसकी जो खास बात वो ये है कि no emulsifier, no stabiliser, super soft and super healthy cake आपको मिलेगा, टेस्टी और हेल्दी तो मिलेगा ही। तो ये इसके जो है बेस्ट फीचर्स है। यूज करने का तरीका, डिटेल प्रोसेस आप तारा मधु की रसोई पर देख सकते हैं। इससे रिलेटेड एक पूरा वीडियो मैंने उस पर डाला है तो जरूर देखिएगा। और बनाने का तरीका भी बहुत सिंपल है, सिर्फ आपको दूध और दही चाहिए एंड ऑयल या बटर आपकी चॉइस का, और कोई भी चीज नहीं चाहिए, प्योरली एगलेस ये premix हैं। हाँ, अगर आप एग यूज करना चाहते हैं, क्योंकि मेरे बहुत सारे व्यूअर्स बोलते हैं मैम आप एगलेस रेसिपीज शेयर करती हैं, एग वाली भी बताइए, तो इसमें उसका भी सब्सटीट्यूट है। बताया गया है कि अगर आप दही नहीं यूज करना चाहते so you can replace curd with egg, तो आप डाल सकते हैं। और ये भी बताया है कितना एग डालना है, बट मैं वो ये रेसिपी नहीं बना सकती because मैं एग को टच भी नहीं करती, so sorry for that. But आप लिख, लिखे हुए इसके उससे बना सकते हैं, बहुत ईजी है प्रोसेस। अगर आप बोलेंगे तो मैं बता भी दूंगी, एक्सप्लेन भी कर दूंगी। तो ये है वो वनीला cakepremix। इसके बाद जो premix दूसरा आता है वो है हमारा चॉकलेट। वनीला से तो आप किसी भी flavour का केक बना सकते हैं, flavour एसेंस डालिए, केक इज रेडी और कोई कलर एमल्शन। सेकंड आता है हमारा चॉकलेट premix और ये भी बिल्कुल बहुत ही प्योर तरीके से आता है। इसमें भी वही इंग्रेडिएंट्स हैं, all purpose flour, sugar, baking powder, नींबू का सत, salt, cocoa powder, chocolate cake के लिए जो होता है वनीला flavour भी होता है साथ में, और कॉर्नफ्लावर। ये सारी चीजें हम भी वही डालते हैं। मेरी सारे इंग्रेडिएंट्स फ्रेंड्स यही रहते हैं। मैं एक एक्स्ट्रा मिल्क पाउडर और डालती हूँ, बट यहाँ पर इन्होंने शायद मिल्क पाउडर इसलिए नहीं डाला है क्योंकि ये कर्ड यूज करने को खुद बोल रहे हैं, अ, केक बनाते समय, और इन्हीं दूध, दही और मिल्क पाउडर से ही केक में टेस्ट आता है। तो कोई भी चीज है आपकी चॉइस है, आप डाल सकते हैं। और ये भी friends no emulsifier, no stabiliser, super soft, super moist, tasty और हेल्दी केक आपको बना करके देगा। और पूरी प्रोसेस बनाने की सारी चीजें हैं, जैसा मैंने कहा डिटेल्स इसके अगर आप देखना चाहते हैं इससे केक कैसा बनता है तो तारा मधु की रसोई पर देखिएगा। नेक्स्ट इज फ्रेंड्स, जो अभी तक आपको बहुत ही रेयर मिलता होगा, वीट चॉकलेट cakepremix, मतलब आटे का प्रीमिक्स, मैदा भी यूज नहीं कर रहे। कई बार होता है ना कि कुछ लोग जो बड़े बूढ़ों को हम केक देते हैं, भाई मैदा खिला रहे हो क्या पेट में जमेगा ये वो बोलते हैं, बट आटा तो हम सभी को हेल्दी लगता है, तो ये आटे से बना हुआ प्रीमिक्स है। और रागी का भी इनका प्रीमिक्स आता है, वो अभी मुझ पर नहीं है, मिलेगा तो जरूर उसके बारे में बताऊंगी। और इसमें भी वही चीजें हैं, होल व्हीट फ्लावर, मैदा भी नहीं है, होल व्हीट फ्लावर मतलब गेहूं का आटा, sugar, baking powder, cornflour, cocoa powder, citric acid, इसमें उन्होंने सिट्रिक एसिड डाला है, नींबू का सत नहीं है, एक ही चीज है, वनीला पाउडर एंड सॉल्ट, जिससे कि केक अच्छा और टेस्टी बने। और यकीन मानिए टेस्ट एकदम गजब का आता है, मार्केट स्टाइल आता है। तो ये है। इसी के साथ फ्रेंड्स एक नई चीज और है, डोनट premix. बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम डोनट का प्रीमिक्स कौन सा होता है, आप घर में मैदे से बताइए, या आप क्या नॉर्मल प्रीमिक्स हम यूज कर सकते हैं। तो नॉर्मल प्रीमिक्स से तो डोनट नहीं बनते, बट हाँ इस केक टाइम के ready to bake donut premix से आप बना सकते हैं अपने घर में प्रीमिक्स। बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है, बटर या घी चाहिए आपको गूंदने के लिए, दूध चाहिए, और बस पूरी प्रोसेस इसमें लिखी हुई है। बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स है, और ये भी नो आर्टिफिशियल कलर, इसमें कोई कलर नहीं है, हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है, super soft and tasty fluffy आपको डोनट्स मिलेंगे। और तरीका पूरा इसमें लिखा हुआ है। और इसमें क्या क्या है, ऑल पर्पस फ्लावर मैदा, शुगर चीनी होती है, ईस्ट खमीर जिससे उठता है, सॉल्ट और ब्रेड इम्प्रूवर। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना मैम मेरी ईस्ट एक्टिवेट नहीं होती है, हो जाती है तो फूलता नहीं है, मतलब तमाम आ, सरदर्द मोल ले लेते हैं जब हम ऐसी चीजें बनाने जाते हैं। तो अब कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, सीधा ये प्रीमिक्स लीजिए, गूंदिए, रखिए, दो मिनट के बाद ऑयल में शेप्स काट के अपने बच्चों को तुरंत दे सकते हैं। अगर केक के ऑर्डर लेते हैं डोनट, तभी आपको बहुत फायदा देगा। और डोनट बहुत ही फेमस चीज है, बच्चों को पार्टीज, बर्थडे पार्टीज में बहुत ऑर्डर मिलते हैं। तो अब मुझे जब भी मिलेंगे ना कोई कपकेक का ऑफर आएगा तो पहले मैं उसको जरूर बोलूंगी कपकेक ना लेके आप ये लेके एक बार ट्राई करो, क्योंकि जब तक हम चीजें बताएंगे नहीं लोग लेंगे नहीं। और अभी मैं इसके बना करके ना कुछ डोनट्स अपने स्टेटस पे भी लगाने वाली हूँ, सो that मुझे इसका ऑर्डर मिले और इसकी डिटेल रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँ।
और अब जो मैं आपको premix दिखाने वाली हूँ ना, वो तो केवल यही दे रहे हैं और मैंने कहीं देखा ही नहीं। आप खुद ट्राई कीजिएगा कि आपको गार्लिक ब्रेड premix कहीं मिल रहा है। मुझे तो नहीं मिला फ्रेंड्स। मैंने एक बार मेरे बच्चे डिमांड कर रहे थे कि मम्मा गा, गार्लिक ब्रेड बनाओ, तो मैंने बोला मुझे तो नहीं आती बनानी, थोड़ा देखना पड़ेगा। फिर जब देखने लगी तो इतना तामझाम आ गया, केक का order आ गया, तो मैंने उस आइडिया को ड्रॉप कर दिया। बट अगर मुझ पर इस उस वक्त ये होता तो मैं जरूर अपने बच्चों की विश पूरी कर देती और अब जरूर करूंगी। जिस दिन इसकी रेसिपी शेयर करूंगी आपके साथ भी जरूर करूंगी। और ये भी super soft and moist garlic bread आपको मिलेगी, rich in taste, flavourful होगा, बढ़िया इसमें flavour है, क्या है अभी बताऊंगी, and easy to bake. Bake करके आप आराम से गार्लिक ब्रेड बना सकते हैं। और इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, all purpose flour, bread improver जिससे कि ब्रेड वगैरह बनती है, रोजमेरी मतलब ये एक flavour होते हैं, basil, thyme, chilli flakes, parsley, ये सारी चीजें गार्लिक ब्रेड गार्लिक ब्रेड जो होती है उनमें डलती हैं। तो ये सारी चीजें उन्होंने खुद डाली हुई हैं, हमें कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये चीजें हम नॉर्मली अपने घर में रखते भी नहीं है जब तक कि हम ये चीजें बनाना नहीं जानते। शुगर है, सॉल्ट है, ईस्ट है, ड्राइड ऑरिगेनो जो हम पिज्जा वगैरह में भी डालते हैं, एंड गार्लिक पाउडर। तो मजा आ जाएगा, आप इसे बना के देखिएगा। और इसकी जो फोटो लगी है उसको देखकर ही मन कर रहा है कि अभी बनाओ और ये खा लें। तो ये गार्लिक ब्रेड है और मैंने सारे प्रोडक्ट्स के बारे में आपको डिटेल में बता दिया है और ये मैंने बोल दिया है अपने खुद चैनल पर कि अब मैं मार्केट का कोई premix यूज नहीं करने वाली हूँ, मैं यही premix यूज करने वाली हूँ जो है उनको अब खत्म करूंगी। और जब बेस्ट क्वालिटी मेरे घर जैसी बनी हुई चीज मार्केट स्टाइल के टेस्ट में मुझे मिलेगी तो फिर मैं, मुझे नहीं लगता मुझे मार्केट के premix में जाना चाहिए। मैं यही यूज करने वाली हूँ, अपने कस्टमर्स को भी देने वाली हूँ और उनके फीडबैक भी आपको अगर कोई आस पड़ोस में मुझे वीडियो बनाकर देगा जिसको मैंने केक दिया है तो शेयर भी करूंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं केक टाइम के, इन्हें आप आराम से परचेज कर सकते हैं। बारी आती है मैम ये हमें मिलेगा कैसे? अक्सर लोग पूछते हैं कि मैम आप जो premix यूज करती हो वो हमारे यहाँ नहीं मिलता, हम कहाँ से लें ये वो। तो कोई टेंशन की बात नहीं है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका ऑनलाइन परचेज लिंक है, फटाफट जाकर उसको क्लिक कीजिए, आप ले सकते हैं। और वेबसाइट से अगर आप इन्हें परचेज करते हैं तो ये जो वनीला premix है ये केवल नाइन्टी रुपीज में आपको मिल जाएगा, टू फिफ्टी ग्राम, नब्बे रुपए का ढाई सौ ग्राम। तो आराम से ये पैकेट जो है आपके 180 ग्राम एक स्पॉन्ज बनाता है आधा केजी का, तो आराम से ये आपके दो आधा केजी के केक बना देगा। मतलब नब्बे रुपए में दो आधा केजी के केक, पैंतालीस रुपए का केक स्पॉन्ज आपका रेडी होगा और जिसमें आपके घर जैसी चीजों का टेस्ट होगा। तो मुझे नहीं लगता फ्रेंड्स कि कोई वेट करना चाहिए। बाकी की कॉस्टिंग भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। तो आज मैंने जो premix को लेकर प्रॉब्लम आती थी ना लोगों को कि मैम ये premix अच्छा है कि नहीं, मुझे ये बताइए कि कौन से premix से मैं केक बनाऊं कि मेरे पास केक के order आए और मेरे कस्टमर मुझसे खुश रहें और उनको टेस्ट में मजा आ जाए। तो मेरी फुल गारंटी हंड्रेड परसेंट, इनको लाइए, आपको खूब भर भर के order मिलेंगे और मतलब आपका भी मन खुश होने वाला है बनाकर, कस्टमर का तो होने ही वाला है और मतलब सबकी बल्ले बल्ले है।
तो आई होप आज के इस वीडियो से premix से रिलेटेड जो डाउट था वो सब दूर हो गया होगा। तो बिना देरी किए इस वीडियो को खूब लाइक कीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड्स को जा जा करके शेयर कीजिए कि भाई ये चीज़ बहुत अच्छी है, आप यूज़ करके देखिए। और कम दाम में बढ़िया टेस्ट, बढ़िया चीज़, बिना किसी प्रिजर्वेटिव, बिना किसी एमल्सीफायर, नो आर्टिफिशियल कलर से आपको जब मिल रही है तो मुझे नहीं लगता कि हमें और मार्केट में सर्च करनी चाहिए जब हमें ये बेस्ट प्रोडक्ट मिल गए हैं। तो उनके साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये पता लगे। और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए। और हम फिर मिलेंगे फिर से कुछ नया जानने के लिए, सीखने के लिए, ट्राई करने के लिए। और इनकी रेसिपीज आप जरूर तारा मधु की रसोई पर देखिएगा कि ये कैसे बन करके तैयार होते हैं। तो चलिए कल मिलेंगे, बाय बाय, टेक केयर।